कि यह गाइस वेल्कम बैक तो मैं चानल सो टूड़े आंप तॉकिं मंपारला नाइट ड्रीम जो की सेक्स पेर के दौा लिखा गया यह कॉमिक प्ले है जो कि सेक्स पेर के दौा लिखा गया थ और इसकी जो इसे आगे जाके पढ़ोगे, सबसे पहले मैं इसकी चैरेक्टर के बारे में डिसकस कर दूँगी, पर जैसा कि मैंने बताया है कि इसकी जो सेक्सपेर की बियाग्रफी है, मैंने इसकी पिक्चर्स पर मैंने डाले हुए हैं, तो आपको वहाँ पर टेंशन नहीं होगे, मैं सबसे पहले इसके चैरेक्टर को बता देती हूँ, सबसे पहला जो चैरेक्टर लाइसेंडर, सेकंड जो है ड्रमेटियस, थर्ड जो है हर्मिया, फूर्ड जो है हेलन, और चैरेक्टर है रॉबिन गुडफैलो, जो कि पक भी नाम से बहुत फेमस है, आपको पूछा भी जा सकता है, कि आप पक्के चैरेक्टर के बारे में बताओ, जो कि वहां की फैरीज है, थीसिस, थीसिस जो है, ड्यूक ऑफ एंथिस होते हैं, वो साधी करने वाले हैं, हुपर्टोलिया से, और फिर आती है, मिया के फादर, एग एनगस, इस स्टोरी की सुरुआत होती है, जो कि वहीं, पुटोलिया से साधी करने वाले होते हैं, और उनका जो बहुत फेमस, अर्वेंट और सोलजर, जो होते हैं, हर्मिया के फादर, एगनस होते हैं, पर एगनस थीसिस से, अपने सारे प्रॉबलम सेयर करते हैं, कि कि तरीखे से हर्मिया, जो है, लाइसेंडर को तो वह चाहती ही नहीं थी कि उसे साधी करें पर देन द्यूक ऑफ एंधिया जो थीसस होते हैं वह कहते हैं कि या तो तुम या तो तुम साधी कर लो जिससे तुम्हारे फादर कह रहा है इनके हिसाब से कि नहीं तो तुम पूरी जिद्गी नन बन कर रहा हूं लाइक वक्ती के रूप में अपनी भाग जाएंगे, बिकाज उनकी बाते तो कोई सुनने वाला है नहीं वहाँ पे, अभी वो दोने जब भागने वाले होते हैं, तो वहाँ पे आती हेलन, हेलन जो की ड्रेमेटियस से बहुत जादा प्यार करती हैं, और हो चाहती है, कि उसकी साधी उससे हो जाए, पर ड्रेमे ले कोई से अधेटियस को बता दी तिए, बिकाज उसे हो इंप्रेस जो करना था, तो यह सारी बाते हैं, जब बता दीते हो घुझार, फोज में निकल जाता और एक जंगल में चल जाता है, वहाँ पर जो पर्परेशन और तो यह दोनों का बहुत जगरा होता है तो आपर जो है वह अपनी वाइफ को सबक सिखाने के लिए रॉबिन गुट फैलो के पास जाता है और वह कहता है कि तुम मुझे कुछ ऐसा ड्रॉप दो ताकि वो मुझे लव करने लगे और फिर यह यह भी चाहता है कि यह जो अल दो फोर केरेक्टर का लव सोरी है वो भी सॉल्व हो सके तो वो बोलता है कि तुम यह ड्रॉप को प्यार हो जाएगा बट वो जो है गलती से लाइसेंडर के आंकों में डाल देता है और वो जैसे ही उड़ता है तो वो देखता है कि सबसे पहले हो हैलन को देखता है उसे हलन से प्यार हो जाता है अब जो है लाइसंडर और ड्रामेटियस जो है पर मिलते हैं तो लाइसंड और विन जो है वह बॉटम से पूछता है कि तुमने तो कुछ किया ही नहीं तब तब जाके वह क्या करता है कि फिरसे वह डॉप हेला रमेटियस के आग में डाल देता है और किसी किसी तरह ऑपरेन को बोलता है कि तौम हलन कुछ के सामने लेकिया और वो सारी problem solve हो जाएगी तो पहले तो ले कि आ जाता है Helen को तब वो ड्रामेटी इस जो है Helen को प्यार करने लगते हैं जो है पक को कहता है कि तुम एनिहाउ इस problem को solve करो तो वो एक रात क्या करता है कि उस magic का effect खतम करने के लिए के आंग में फिर से ट्रॉप डालता है ताकि उस magic का effect पूरे तरीके से खतम हो जाए उसके अंदर से और वो पहले की तरह हर्मिया को like करने लगें तो ऐसा होता है कि वो magic का effect खतम हो जाता और पक यह सारी जीजों को फिर से ठीक कर देता है तो जैसा कि मैंने सबसे पहले स्टोरी में बताया था कि थीसिस को इससे बहुत रास था कि लैसेंडर और हर्मिया की साधी नहीं होनी चाहिए तो भी द्यूक जो है वहां पर राज़स जो है वह जंगल में आते हैं वही कैरेक्टर मतलब वही जो ना लेते हूं और वह दोनों की साधी करा देते हो देन वो तो था अपने आराजय का बहुत ताग्यकारी और अपने राजय के बाद को मान लेता है और एफ्टर एट वह जाता है तो गाइस यह चारी थी यह पुल फुल-ण लॉफ चोरी थी के बेस्ट पे च्टोरी है तो आप झाल